Hello friends, welcome back to the channel English classes for all. आज हम बेसिक ग्रामर पर फोकस करेंगे और बेसिक ग्रामर का सबसे पहला टॉपिक जो हमारा है वो है part of speech. देखिए, इंग्लिश सीखनी है तो part of speech से ही शुरू करना है और इसके नाम से ही क्लियर हो जाता है, जब हम कुछ बोलते हैं, मतलब स्पीच देते हैं, कुछ कहते हैं, तो उस पूरे वाक्य को आठ पार्ट्स में बांटा जा सकता है। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि हर एक वाक्य को आप आठ भागों में नहीं बांट सकते। यहाँ बात हो रही है कि मैक्सिमम कितने भागों में बांटा जा सकता है, तो वो है आठ। ठीक है, और वो कौन-कौन से भाग हैं एक बार उनको देख लेते हैं। और जो एट अलग-अलग जो भाग है, जो आठ अलग-अलग भाग है, उनको हमने तीन ग्रुप्स के अंदर रखा है। तो जो पहला ग्रुप है उसके अंदर आपका noun, pronoun, adjective और preposition. और जो दूसरा ग्रुप है उसके अंदर है verb, adverb. और आपका जो तीसरा ग्रुप बनाया मैंने वो है आपका conjunction और इंटरजक्शन। अब आप कहेंगे सर ये तीन ग्रुप क्यों? देखिए, ये जस्ट फॉर एग्जांपल जो आपका पहला ग्रुप है noun, pronoun, adjective, preposition वाला, इनका आपस में ही कुछ इंटरलिंक है, मतलब ये आपस में एक दूसरे के लिए काम करते हैं। इनका आपस में इंटरलिंक है, ये एक दूसरे के लिए काम करते हैं, एक दूसरे के साथ काम करते हैं, इसलिए ये एक ग्रुप के अंदर है। जैसे verb, adverb ये ग्रुप के अंदर है, तो इस प्रकार से चलता है। तो चलिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम कि Ram is writing a letter. ठीक है, ये पहला सेंटेंस है हमारा, Ram is writing a letter. देखिए, अगर सेंटेंस स्ट्रक्चर की हम बात करते तो राम एक सब्जेक्ट होता, राइटिंग verb होता और लेटर एक ऑब्जेक्ट हो जाता। बट अभी हम बात कर रहे हैं part of speech की। तो जब part of speech की हम बात कर रहे हैं, इसको आठ भागों में बांटना है, तो क्या आप बांट सकते हो इसको आठ भागों में? तो आठ में तो नहीं बटेगा, तो कितने भागों में बटेगा? देखिए, राम एक noun है, तो noun क्यों है? क्योंकि वो किसी का नाम है, तो एक noun हो गया आपका। फिर जो राइटिंग है वो राइटिंग verb ही रहेगा आपका, तो दो भाग हो गए। और तीसरा जो लेटर है, तो लेटर क्या होता है? पत्र होता है, तो पत्र भी किसी चीज़ का नाम हो गया, तो इसलिए वो भी आपका noun हो गया। तो बेसिकली इसके अंदर दो ही भाग आप कह सकते हो, noun है और verb है, तीसरा इसके अंदर है नहीं, तो आठ भागों में तो नहीं बटा ये। तो यही होता है। देखिए, जो part of speech होता है उसका बस कहने का मतलब ये होता है कि सेंटेंस जो पूरा है आपका वो अलग-अलग पार्ट्स के अंदर है, वो स्पीच जो है आपकी वो अलग-अलग पार्ट्स के अंदर है, और कौन से पार्ट्स के अंदर है, मैक्सिमम एट पार्ट्स के अंदर वो हो सकती है और मिनिमम वो कम भी हो सकती है। चलिए एक ऐसा एग्जाम्पल लेते हैं, एक ऐसा सेंटेंस लेते हैं जिसके अंदर पूरे के पूरे वो part of speech के आठ भाग आ जाए, तो उससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो वो एग्जाम्पल है आपका, wow he quickly jumped over handsome Jack and fell.
ठीक है, क्या सेंटेंस है आपका? Wow he quickly jumped over handsome Jack and fell. तो देखिए अब इसके अंदर हम देखते हैं कि कैसे ये किन किन भागों में बटा है। तो जो वाव है आपका इंटरजेक्शन, ठीक है, ही है आपका Pronoun, क्विकली है आपका adverb, जंप है आपका verb, ओवर है आपका preposition, हैंडसम है आपका adjective, जैक है आपका noun, एंड है आपका conjunction और फेल है आपका verb. देखिए यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है आपको, आपको एक एक चीज़ का मतलब यहाँ पे बताया जाएगा। Noun क्या होता है, Pronoun क्या होता है, adjective क्या होता है। हमारा पर्पस ये वीडियो बनाने का यही है, आपको एक एक चीज़ को हम क्लियर करेंगे। लेकिन देखिए इस वीडियो में हर एक चीज़ की अगर डिटेल हम करेंगे तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। आप मान के चलिए कम से कम आधे घंटे से ऊपर की वीडियो ये आपकी हो जाएगी। इसलिए हम जो बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ें हैं वो हम क्लियर करेंगे और आने वाली वीडियोस के अंदर उन चीज़ों को क्लियर करते चलेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। देखिए ये आपको समझ में आ गया, जो एट आठ भागों में बट गया। देखिए वाव इंटरजेक्शन ऐसे करके अगर काउंट करें तो इंटरजेक्शन एक, Pronoun दो, adverb तीन, चौथा आपका verb, preposition पांचवा, adjective हो गया हो गया आपका ये छठा, noun हो गया आपका सातवां और conjunction हो गया आपका आठवां। तो देखिए मैक्सिमम आठ उसके अंदर आप किसी भी उसको आठ में आठ ही होते हैं जी, part of speech जो होता है वो आठ ही होते हैं, ये आप बिल्कुल याद कर लो, आठ ही होते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम noun से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए noun की परिभाषा क्या होती है। देखिए अगर इंग्लिश सीखनी है तो परिभाषाएं वगैरह जो है ना, आपको इनका रट्टा नहीं मारना कि कोई पूछे कि भाई noun क्या होता है और आपने एग्जैक्टली जो किताबों में लिखे हो प्रेपो noun की परिभाषा आपने बिल्कुल याद करके बता दी थी, ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना। आपको कॉन्सेप्ट अपने क्लियर करने हैं। अगर आप कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेंगे तो आने वाले दस साल तक भी आप उस चीज़ को नहीं भूलोगे, और अगर आपने उसका रट्टा मार लिया तो दस दिन बाद ही आप भूल जाओगे, ठीक है। तो देखिए अब जो noun होता है ना, उसकी परिभाषा क्या होती है ये मैं आपको बताता हूँ। जो noun होता है उसको नेमिंग वर्ड भी बोलते हैं। तो नेमिंग वर्ड इसके नाम से बदल रहा है कि noun मतलब किसी भी चीज़ का noun. तो परिभाषा क्या है? A noun is a word which is used as the name of a person, a place, a thing, an action, quality और स्टेट। मतलब इन सभी में से किसी का भी नाम जो होगा ना वो noun होगा। Example ले लेते हैं। देखो नेम ऑफ अ पर्सन अगर बोले हम तो नुपुर हो गया, निकुंज हो गया। नेम ऑफ अ प्लेस अगर बोलें तो सर्कस हो गया, डिस्पेंसरी हो गया, एंड सो ऑन। बहुत सारे example हैं। नेम ऑफ द एक्शन अगर लें तो चॉइस हो गया, वर्क हो गया।
नेम ऑफ थिंग आप ले लीजिए, जैसे पेन हो गया, स्लेट हो गया आपका, बुक हो गया। नेम ऑफ क्वालिटी, क्वालिटी मतलब गुण, तो आप ट्रुथ हो गया आपका, साइलेंस हो गया, ठीक है। नेम ऑफ सिचुएशन, जो कि आप उसमें आया था ना आपका परिभाषा में, अभी स्टेट आया था, स्टेट का मतलब सिचुएशन मतलब अवस्था, तो स्लीप हो गया, स्टेट हो गया, डेथ हो गया। नेम ऑफ एनिमल में आपको cow, horse, name of birds, मतलब बहुत सारे रिवर्स हैं, माउंटेन्स हैं, सीज हैं, ट्रेन्स हैं, बुक्स हैं, आपके दिन हैं, संडे मंडे हो गया, आपके मंथ हैं जनवरी फरवरी, ठीक है। और नेम ऑफ नेचुरल एलिमेंट्स लगा लीजिए आप, gold, silver. Name of groups के अंदर आर्मी, क्राउड, स्टाफ, ये सब आपके noun होते हैं। देखिए noun कभी चेंज नहीं होता, उसकी फॉर्म्स नहीं होती। जैसे verb है, verb की तीन फॉर्म्स होती है, noun की कोई फॉर्म नहीं होती। अब किसी का नाम अगर राम है तो राम है, वो ज़्यादातर क्या होगा, उसकी जगह आप ही यूज़ कर लोगे तो Pronoun बन जाएगा, ठीक है। Noun की अलग-अलग फॉर्म्स नहीं होती और यही उसकी पहचान है, ठीक है। और वैसे मान लीजिए अगर किसी सेंटेंस के अंदर अगर आपको noun को फाइंड आउट करना हो, आपको पहचानना हो, तो आप कैसे पहचानोगे? तो देखिए उसका एक तरीका है। उसका क्या तरीका है कि क्रिया में कौन, किसने, क्या या किसको लगाने से उत्तर में जो व्यक्ति, वस्तु, स्थान, कार्य, अवस्था या गुण आए वो noun होगा क्रिया के अंदर। क्रिया बोले तो जो verb है, तो वो verb वाले के अंदर जब आप ये सब चीज़ें लगाओगे, भाई कौन, किसने, क्या, किसको जब लगाओगे तो जो आंसर आएगा वही आपका noun है। क्लियर करने के लिए example देते थे, राम राइट्स ए लेटर, ठीक है, ये हमारा हमने लिए राम राइट्स ए लेटर। अब इसके अंदर देखिए आपको सबसे पहले क्रिया को ढूंढना है, तो क्रिया है आपका राइट्स, क्योंकि आप लिख रहे हैं वो एक क्रिया है, तो वो आपका हो गया noun, तो वो क्रिया है आपकी, ठीक है। अब क्रिया क्या आ गया, आप कौन लगा दो, किसने या क्या लगा दो या किसको लगा दो, जो आंसर आएगा। तो हम क्या लगाएंगे कि भाई कौन लिखता है, राइट्स का मतलब लिखना होता है, कौन लिखता है, तो आंसर मिला राम, तो राम क्या है आपका noun है। अब फिर से आप लगाओगे भाई क्या लिखता है, क्या लिखता है, क्योंकि हमने बोला भाई कौन, किसने, क्या लगाएंगे, ऐसे करेंगे तो जो आंसर आए, तो क्या लिखता है, वो लेटर लिखता है, तो लेटर जो है यहाँ पर वो भी एक noun है, तो वो भी एक noun है। तो noun के अंदर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, noun जो है वो सिंपल है भाई, किसी भी चीज़ का नाम, कुछ भी जो नाम है वो noun है, ठीक है।